दोस्तों क्या आप भी एक ऐसा ही स्टॉक ढूड है जो कि छोटे साइज गाव लेकिन जिसका fundamental काफी जड़ा ही स्टॉंग हो आने वले टाइम में कमपनी फिर से बाउंस पैक करके एक बड़ी ग्रोथ आपको दे सके तो दोस्तों यही स्टॉक सबसे बेश्ट होगा आपके लिए अगर आप भी ऐसा ही स्टॉक ढूड है इस कमपनी का fundamental देखेंगे कमपनी का technical view देखेंगे टोटल एनलाइस करके हम आपको इस वीडियो के अंदर सब कुछ बताने वाले हैं तो वीडियो में लास्तक बने रहे हैं कोई भी पार्ट मिस न करें और जिन लोगों ने अभीदक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सबसे पहले वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन को प्रिंस करना न भूले तो देखते हैं इस company के detail को सबसे पहले company के नाम की बात के तो मैं बात करा BCL Financial Services Limited अगर इस company के fundamental की बात के तो आप देखेंगे इस company के जो size 23.4 करोड का है company के अगर 52 week low और 52 week high की बात के तो आप देखेंगे company का 52 week low जो की 34 पैसे का हुआ करता था company ने अपना high बना था 5.38 पैसे का और वहाँ से यह company एक correction भी आपको दिखा चुका है अभी यह company आपको 50% के भी down price भी मिलना है अगर इस company के 52 week high से आप compare करेंगे अगर इस company के आज के closing की बात के तो 2.1 पैसे पे आज यह company close हुआ है अगर इस company के और important detail की बात करेंगे तो आप देखेंगे इस company का जो ROE है वो 73.4% का है वह अगर इस company के ROCE की बात करते हैं तो 93.7% का detail यहाँ आपको देखने को मिलेगा company fully debt free है एक रुपै का भी debt इस company के उपर नहीं है जो की काफी अच्छी बात है अगर इस company के और important detail की बात करें तो आप देखेंगे आप company के पास investment जो की 0.58 करोड का है company के free cash flow की बात के तो 0.52 करोड का detail यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा overall जो detail है वो बहुत ही ज़्यादा strong आपको देखने को मिलेगा लेकिन ऐसे में एक weak point भी आपको देखने को मिल जाएगा जो की इस company का आप देखेंगे promoters holding 3.15% के साथ में है अगर इस company के inventory की बात के तो आप देखेंगे अच्छी खासी inventory इस company के पास में है जो की 13.6 करोड का है तो देखते हैं इस company के और detail को दोस्तो अगर इस company के कुछ और points की बात के तो आप देखेंगे stock price CHGR पिछले 5 सालों में 33% की growth आपको देखने को मिला है तीन सालों की बात के तो 24% और एक साल में आप देखेंगे 379% की growth है यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा अगर इस company के compounding profit growth की बात करेंगे तो आप देखेंगे 10 सालों में 97% की growth जो की काफी strong growth है 5 साल की बात करें तो 141, 3 years की बात करें तो आप देखेंगे 208% की growth वहीं अगर TTM की बात करें तो 309% की growth है यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा अगर company के self growth की बात करें जायर से बात है किसी भी company का जो profit depend करता है वो sell पे depend करता है तो self growth की बात कर लेते हैं आप देखेंगे 10 साल में 86% 5 साल में 87% 3 साल में 248% वहीं अगर बात करें TTM की याणि trailing 12 मन्त की बात करें तो आप देखेंगे 405% की detail यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा याणि company का जो overall detail है वो काफी ज़्यादा strong है अगर इस company के promoters holding को हम side में करें अगर उसको भी include करते तो थोड़ा सा risk वहाँ पे लिया जा सकता है तो देखते हैं इस company के और detail को दोस्तो अगर इस company के technical view की बात करें तो आप देखेंगे company ने एक high बनाया वहाँ से या company अपना down भी ले चुका है यानि कि वहाँ से या company correct भी हो चुका है तो काफी अच्छा कासा मौका है इस company को current price वे buy करने का क्योंकि आप देखेंगे या company फिर से moment करना start कर दिया फिर से उपर जाना start कर दिया है जैसे या company अपने 200 दिनों के और अपने 50 DMA को break करके उसके उपर निकलता है तो फिर इस company में एक बड़ा breakout आपको देखने को मिलेगा और यह company यहाँ से फिर से एक तगड़ी growth आपको दिखाएगा तो काफी अच्छा कासा मौका है अगर इस company के business को आपने analyze कर लिया अगर इस company के fundamental को आपने देख लिया आपको पूरी तरीके से satisfaction मिल गया उसके बाद इस company को buy करें क्योंकि penny share हमेशा से रिस्की वहते हैं इस बात का जरूर ध्यार रखें तो चलिए दोस्तो आज के लिए इतना ही वीडियो को like करें share करें subscribe करें thank you for watching this video